असलाम अलेकुम, मैं हुँ शबाना हनीफ, आज हम बनाएंगे कुल्फा, ओमट कुल्फा बनाएंगे मैं आपको इसको सिर्फ गरने का तरीका ही बताओंगे कि इसका मिक्सटे ददो घर में कैसे तैयार कर सकतें इसका पाउडर और इसको कैसे सेफ कर सकते हैं और इसके साथ किस तरह हम कुलफा बना सकते हैं आए देखते हैं यहां पर मैंने लिया है चार स्लाइज मैंने ब्रेड के लिए थे उसके मैंने किनारे नहीं उतारे और इसको मैंने ग्राइंड कर लिया था बारी पीस लिया था ब्रेड क्रम्स के तरह मैंने एक फैट पैन लिया है और इसमें जो मैंने ब्रैट पीस कर रखी थी मैंने सारी इसमें एड़ कर लिये और मैंने पैन के नीचे आग बहुत हल्की रखी यह देखें इससे ज़ादा तेज आच मत कीजेगा वनना यह फॉरन जल जाएंगे और मुस्तकिल चम्मच चलाते जाना और जब तक इगोलडन न हो जाए आपने चम्मच चलाते जाना है यह देखें हलका light सा golden हो गया है और मैंने इसको 5-10 मिनट के लिए फ्राइग किया था यह देखें इसमें मैंने कुछ नहीं डाला ओल बगारा कुछ नहीं डाला काली bread crumbs हैं अब इस खंड़ा ओने कली रख देंगी अच्छे से golden हो गें यहां पर मैंने आदा कप पाउडर लिया है काजु का और आदा कप पाउडर मैंने लिया है बदाम को और आदा कप मैंने पिस्ते का पाउडर लिया है इन सब को मैंने बारिक पीस लिया और यहां पर मैंने डेड़ कप मैंने सुकप दूद लिया है और यहां पर डेड़ कप म अब मैं यहाँ पर डालूंगी पिसेवी चीनी और यह घर की पिसेवी चीनी आपने इसमें आइसिंग शुगर बजार वाली नहीं डालनी और यह मैंने दू डाल दिया इसमें गाए मिल्क अब मैंने इसमें लाइची पाउडर भी आड़ कर दिया अब पिसेवे काजू हैं यह तमाम चीज़े मैंने एक एक लिए और इनको आदा अदा कप कर लिए कि आदा कप मैंने पीस दिया था और आदा कप मैंने मूटा रख दिया यहाँ पर देखे मैंने बादाम और पिस्ते भी डाल दिये जो पिसेवे जो बारिक पाउडर के तरह अब यह मूटे टेवे पिस्ता ये भी मैंने डाल ग्याए इसमें और इनका हे लोठा दाम भी इसमें डाल दिये अब इनकमाम चीज़ों को अच्छे से श्किर कर लिए हर चीज जाल सकते हैं पुलफा पाउडर को और डाल कर इसको फ्रीज में रख देंगी और जब दिल चाहे आप इसको यूज करें यह तकरीबन एक-दो महीने तक अराम से रह जाता है पर यह कोशिश किज़ेगा इसमें गीला चमच या गीले हाथ नहीं लगने चाहिए वरना यह खरा अगर मुझे मज़ीद इस पाउडर की ज़रत पड़ेगी तो मैं एक अप से ज्यादा इसमें डाल के यहां पर एक लिटर दूद है और इसको अच्छे से बॉइल कर लिया मैंने यह देखें अब यह नहीं के एक लिटर दूद है तो इसको आदा लिटर कर लें या इसको न इसका एक हिस्सा इसको ड्राय कर दें ऐसा कुछ भी ने बस जैसे बॉइल हो तो आप यह मिक्सर इसमें डाल देगा कुलफा मिक्षर यह देखें सारा पाउडर मैंने इसमें एड कर दिया है यहां पर मुझे लगएगा कि अगर और पाउडर की जोरत है तो मैं इसमें आद मिन के लिए पकाएंगे बहुत ज्यादा नहीं पकाना घंटो घंटो नहीं इसको पकाना एक दफ़ा इसमें उबाल आ जाए और हल्की आज पे पांच मिन के लिए छोड़ दूँगी पकने के लिए यह देखें कितना अच्छा यह तैयार हो गया है और इसकी थिकनेस मुझ अच्छा इसमें एड कर लीजिएगा मुझे इतना ही पसंद था यह देखें यह पके तयार हो गया है मैंने इसकी अलकी आज पे इसको पकाया है पांच मिनट यह बिल्कुल तयार है अब मैं इसको ठंडा होने के लिए रग दूँगी यह देखें यह थंडा हो गया तो मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लिया थे अभी थंडा है बल्कुल यह घरम ने क्युके देख कर लिए जा सकती है मैंने यहाँ पर एक कांच का बॉल्लियर आप इसी चीज में भी आत मैं एक ड़ों श्रमा सकते हैं आपके पास और मोल्द और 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 अ यह थीरह दुग प्रीज में रख देगे, मैंने यहां पर एक कांच के बॉल में डाल दी अगर कुछ मेरे पास जो बच्चा है वो मेरे पास कुल्फा के मोल्ड बढ़े वे थे तो मैंने बच्चों के लिए उसमें कुल्फे की तरह इसको जमा दिये यह देखे मेरे पास प्लास्टिक के बच्चे खुश हो जाते हैं आपको पता है कि स्ट्रीक में लगई चीज़ को जैसे आइस क्रीम हो बच्चे इस्ट्रीक वाली आइस क्रीम ज्यादा पसंद करते हैं तो मैंने मोल्ड को ऐसे ही फिल कर लिया था और मैंने ओवरनाइट के लिए इसम बॉक्स को और इसको तो 5 मिन पहले इसको निकाल लिए और रख दे उसके बाद आप लेना इस बॉल से निकाले तो बासानी निकल जाती है यह देखें अब मैं एक प्लेट होगी और इसको उपर इसको उल्डालूंगी इसको इस तरह पलट लीजेगा इसको उपर और अपनी हतेली की मदद से इसक कट भी जाएगी यह देखें यह देखें ढिल गया भी है को मुत लिजिए के दिधनु हैन देखेंए निकल देखेंगी हम युद्शक आको सीध्री साड़े यह तक करें अब आप इसको किसी तेज चुरी से इसको गाट लीजिए ये इससे बहुत असानी से लिजाएगी मै इसे भी सबको बहुत पसंद आती है और दावत में तो लोग बहुत पसंद करते हैं और इसके साथ अगर अगर आप फालूदा बगारा बनाएंगी तो यह इसके साथ भी बहुत मज़ेदार लगती है चले हम इसको इतना दूसरी प्लेट में निकालते हैं यह देखें अंदर लोग कैसे निकल के नजर आती है यह देखें इसारे कितने अच्छे जम गए बच्चों को खास करके बहुत पसंद आती है यह देखें यह भी दाना फ्रीजर से दो मिन के लिए निकाल के रखेंगे तो यह बासानी निकल जाएगी अगर इसको कोई पानी में डिपनी किया अगर नहीं निकल रही तो आप एक ग्लास पानी में इसको हल्का सा घुमाएंगी तो यह बहुत जल्दी निकल जाएगा कुछ लोग इसको मटका कुलपी कहते हैं कुछ पुशावरी कुलपा कहते हैं आपको जो नाम अच्छा लगे आप वो दे सकती है अगर आपको मेरे अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा सिस्काइब कीजिएगा और अपने फैमिली फैंड से शेर कीजिएगा अपने दोओं में याद रुखिएगा अलाहाफेज